दोस्तों, कभी आप लोगों ने सोचा है कि जो नया Apple का iPhone आता है, यानी कि Apple का मैं कोई भी डिवाइस ले लो, उसके अंदर security हमेशा टॉप नॉच क्यों देखने को मिलती है? काफ़ी अमेजिंग सवाल है, मतलब कि Android है जहाँ तक उसे हम अनसिक्योर मानते हैं, लेकिन Apple या फिर iPhone के अंदर बहुत ही ज़्यादा तगड़ी security. हमने पास में बहुत सारे एग्जाम्पल देखे जहाँ पे प्राइवेसी और security को जो लोग हैं सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं। इसके पीछे का रीज़न क्या है, क्या है पीछे की पूरी कहानी, सब कुछ पता लगाने वाला। वीडियो अगर पसंद आ रहा हो तो लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो सब लोग देखते हैं लेकिन करता कोई नहीं है, कर दो यार। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे बात करना चाहूँगा कि Apple जो है वो काफ़ी अलग है Android के कंपेरिजन में। सबसे पहली चीज़ तो बता देता हूँ कि Android में कब कोई कंपनी अगर अपनी ऐप बनाती है वो गूगल को सबमिट करती है, फिर गूगल उसको एनालाइज करती है, उसकी security वगैरह अच्छे तरीके से सबको चेक वेक करके प्ले स्टोर पे उसे पब्लिश करती है। Apple में क्या होता है, Apple में ऐप तो उनको मिलती है, लेकिन Apple के जो रूल्स रिस्ट्रिक्शंस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है और किसी भी ऐप को उन्हें पास कर पाना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। यहाँ पर कोई भी अगर छोटी मोटी गड़बड़ हुई तो ऐप सीधे रिजेक्ट हो जाती है। तो सबसे पहला बेनिफिट तो यहाँ उन्हें देखने को मिलता है। इसके साथ दूसरा बेनिफिट ये है कि Apple के iPhone के अंदर या फिर किसी भी iOS या macOS वाले डिवाइस के अंदर जो ऐप्स काम करती है ना, वो काम करती है अपने सैंडबॉक्स एरिया में। इसका मतलब क्या रहेगा कि एक स्पेशल सिक्योर एरिया रहेगा, उसी के अंदर ऐप काम करेगी, उन्हीं चार दीवारी के अंदर जो ऐप है वो काम करेगी। जो बगल में जो दूसरी ऐप है ना, उसके साथ उसे इंटरफेरेंस देखने को मौका मिलेगा नहीं। ये बहुत ही कमाल का फीचर है जो कि ऑन ग्राउंड बहुत ही अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट किया है Apple ने अपने iPhone और दूसरे डिवाइसेस के अंदर। इससे इंडिविजुअल ऐप के अंदर कोई प्रॉब्लम है तो वो दूसरी ऐप को इन्फेक्ट नहीं करेगी या फिर दूसरी ऐप से डेटा वेटा शेयर करे, इस टाइप की चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलती। और सबसे बड़ी चीज़ जो Apple ने करी है ना, वो करी है कि जो कोई भी थर्ड पार्टी जो ऐप्स है ना, वो आप उन्हें डायरेक्टली इंस्टॉल नहीं कर सकते। ये सबसे कमाल की चीज़ है। अगर आपको उन्हें इंस्टॉल वगैरह करना है, जेल ब्रेक वगैरह करना पड़ता है, और जेल ब्रेक करना भी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट कर दी है। यानी कि जो ओएस है वो तो उनका सिक्योर है, ऊपर से एक क्लोज सोर्स है तो किसी को पता नहीं वो किस तरीके से बना है अंदर, और इस तरीके से जेल ब्रेक करना तो पहली बार डिफिकल्ट है, और कोई थर्ड पार्टी ऐप चलाना जो कि मिलिशियस हो सकती है, ये भी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है। लेकिन सिर्फ इतनी ही बातें नहीं है, Apple को और भी काफ़ी सारी चीज़ें स्ट्रॉन्ग बनाती है, जैसे हार्डवेयर लेवल की security. Android में क्या होता है, हार्डवेयर जो रहता है कोई दूसरी कंपनी बनाती है, सॉफ्टवेयर होता है वो गूगल बनाती है, और चिप होती है वो कोई तीसरी कंपनी बनाती है। मतलब इस तरीके का खेल चलता है। Apple में क्या सारी चीज़ें एक ही कंपनी बना रही है और एक कंपनी के पास पूरी पावर है कि वो सॉफ्टवेयर से लेकर हार्डवेयर और चिप लेवल तक सब कुछ मैनेज कर सकती है। और यहाँ पे उनका security वाला भी काफ़ी ज़्यादा काम है, इसलिए स्पेशल सिलिकॉन्स को इंप्लीमेंट किया जाता है। जैसे बात करें Apple के ए सीरीज के जो प्रोसेसर होते हैं, iPhone आईपैड में देखने को मिलते हैं, उनके अंदर सिक्योर इनक्लेव नाम की एक जगह है जहां पे पहले जो फिंगरप्रिंट स्कैनर, टच आईडी की इंफॉर्मेशन थी वो रखी जाती थी। और तो और क्या आप लोगों को मालूम है, फेस आईडी का जो डेटा है वो भी सिक्योर इनक्लेव के अंदर ही रखा जाता है। इसके साथ ही डिवाइस की सारी जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है ना, वो फोन के अंदर इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में रखी जाती है, वो कहीं भी किसी भी तरह से उसे एक्सेस नहीं किया जा सकता।
और तो और बात यह कि यहाँ पे सिक्योर बूट का भी यूज़ किया जाता है। इसका मतलब ये है कि फ़ोन के अंदर सारी की सारी चीज़ें इनक्रिप्ट रहेंगी और जैसे ही फ़ोन बूट होगा ना, वो सारी चीज़ें चेक करेगा बूट होने पे कि सारी चीज़ें बराबर है कि नहीं। तो कहीं भी थोड़ी मिसमैच होगा वहीं पे प्रॉब्लम क्रिएट करना शुरू कर देगा या फिर फ़ोन को लॉक कर देगा कि आप उसको एक्सेस नहीं कर सकते। कुछ इस टाइप की चीज़ें आपको देखने को मिलती है जो कि इसको थोड़ा सा और ज़्यादा एडवांस बना देती है। इवन बात करें Apple के मैकबुक में जिनमें टी टू चिप देखने को मिलती है, वहाँ पर भी इसका यही काम होता है। सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो सारी लैपटॉप के अंदर ही होती है, लेकिन उसे इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में रखा जाता है और उसको इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन के लिए डेडिकेटेड चिप देखने को मिलती है। अब जो एम वन सिलिकॉन आई है ना, उसके अंदर फीचर इनबिल्ट हो गया, लेकिन हाँ ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। इसके साथ ही प्राइवेसी को लेकर जो Apple है ना, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। मतलब एक बार क्या हुआ था, कहानी है कि एफ बी आई थी, उसने किसी गुंडे को पकड़ा था, उसको बोला गया था कि उसके पास एक iPhone था और उसको अनलॉक कर रहा था। Apple के पास गए क्योंकि उसके अंदर सुराग वगैरह थे, लेकिन Apple ने क्या किया, सीधे मना कर दिया कि हम इस iPhone को नहीं ओपन कर सकते। एफ बी आई वालों के सामने उन्होंने इस चीज़ को मना कर दिया था और ये देख के पता चलता है कि यूज़र की प्राइवेसी कितनी ज़्यादा टॉप पे रहती है उनके लिए। लेकिन बाद में क्या किया, एफ बी आई वालों ने कुछ दूसरे थर्ड पार्टी हैकर्स वगैरह से मिला, बड़ी मुश्किल से उस iPhone को अनलॉक किया। लेकिन जैसे ही Apple को पता चला कि किस तरीके से अनलॉक किया गया है, अगले सॉफ्टवेयर अपडेट में उसी चीज़ को उन्होंने फिक्स कर दिया। इस तरीके से जो Apple है वो बहुत तेजी से काम करती है। इवन आपको Apple के डिवाइसेस के अंदर आपको Sign in With Apple का फीचर देखने को मिलता है और ये भी काफी कमाल का है। यानी कि जैसे आपको sign in with Google, Facebook, Twitter देखने को मिलता है ना, यहाँ पे क्या होता है, Sign in With Apple में अगर आप इसे साइन इन करते हैं ना, तो आपकी जो ओरिजिनल मेल आईडी है ना वो कभी शेयर नहीं होती, उसकी जगह एक डमी मेल आईडी बनाता है और डमी मेल आईडी शेयर होती है। यानी कि अगर कोई लीक हो गया, डेटा ब्रीच वगैरह हो गया किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट पे, तो आपकी जो डमी मेल आईडी है ना वो लीक हो जाएगी और उसको एक झटके में बंद किया जा सकता है। तो जी हाँ, इस तरीके से काम चलता है। और देखा तो यूज़र की प्रोटेक्शन और प्राइवेसी को काफ़ी अच्छे तरीके से समझ सकते हैं और इसलिए आई क्लाउड के अंदर भी काफ़ी अच्छी प्राइवेसी और अच्छी चीज़ें देखने को मिलती हैं। हालांकि इसके बावजूद भी हमने सुना आई क्लाउड हैक या iPhone हैक के बारे में। लिटरली ये चीज़ें क्या होती है कि डायरेक्टली ऐसा कोई हैक नहीं परफॉर्म किया जाता जिसके इसकी security को तोड़ के कोई इन्फॉर्मेशन निकाल रहा है। कई बार क्या किया जाता है कि जो यूज़र होता है ना, उसी की गलती के कारण ही जो डेटा होता है वो हैक हो जाता है। कई बार लोग गलती से परमिशन दे देते हैं या फिर किसी को अनऑथराइज्ड एक्सेस दिया जाता है किसी चीज़ को, या फिर कहीं पासवर्ड डिस्क्लोज हो जाता है। और कई बार इन्हीं सब चीज़ों से जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है ना वो लीक कर जाती है। लेकिन जो Apple ने जो अपना सिक्योर वॉल गार्डन बनाया ना, उसके अंदर भी उन्होंने सिक्योर रखा है कि कोई भी थर्ड पार्टी अगर एक्सेस मिल जाए तो वो भी कम से कम इंफॉर्मेशन ले पाए, सारी इंफॉर्मेशन ना चुरा पाए। यानी कि Apple ने जो पूरा Ecosystem बनाया, चारों तरफ से गार्डन बनाया जिसके चारों तरफ से बड़ी बड़ी वॉल लगी हुई है और उस वॉल के अंदर वो जितनी अच्छी प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकते हैं ना वो करते हैं। यानी कि फायदे तो होते हैं Apple के डिवाइस लेने के, ऑब्वियसली security मिलती है, प्राइवेसी मिलती है, लेकिन Android में जो फ्लेक्सिबिलिटी रहती है ना वो यहाँ पे नहीं आ पा रही, क्योंकि यहाँ पे देखा तो security को उन्होंने थोड़ी सी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रखी है। और यहाँ पे इस हार्डवेयर के अलावा जो दूसरी सर्विसेज होती है ना वहाँ भी Apple ने काफ़ी अच्छी security है। इवन वो ये भी क्लेम करते हैं कि इंडस्ट्री स्टैंडर्ड होता है ना security का, वो यहाँ पे यूज़ करते हैं यूज़र के डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो देखा तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से काम किया जा रहा है और एक होलसम पैकेज आपको देखने को मिल रहा है security के टर्म्स में Apple के अंदर, और इसलिए iPhone या Apple के अंदर security आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है। वहीं बात करें Android साइड में भी काफ़ी सारी कंपनीज जो इस मामले में काम कर रही है, Samsung भी काम करती है, नॉक security भी देखने को मिलती है जो कि डेडिकेटेड हार्डवेयर लेवल पे इंप्लीमेंट की गई है। लेकिन जिस तरीके से Apple ने मैनेज किया है ना, मतलब हार्डवेयर पर भी मैनेज किया है, सॉफ्टवेयर पर भी मैनेज किया है, सर्विसेज पर भी मैनेज किया है, वेल उतने अच्छे तरीके से Android में भी कोई कंपनी नहीं कर पाई है। इवन Samsung की बात करें, उनकी नॉक security Android में देखा तो सबसे अच्छी है, लेकिन फिर भी Apple की वो बराबरी कर लेते हैं, लेकिन हर मामले में अभी भी Apple की बराबरी नहीं कर पा रहे, क्योंकि Apple के साथ जो उनका Ecosystem और जो पूरा उनका प्लेटफॉर्म है ना उसका साथ है। तो दोस्तों मेरे को लगता है कि आप यहाँ पे कहानी समझ गए होंगे कि आखिर iPhone या Apple के डिवाइसेस ज़्यादा secure क्यों होते हैं। वैसे इस बारे में आप लोग के ओपिनियन है, ये बात मुझे नीचे कमेंट में बताना ना भूलना। और वीडियो अगर आप लोग को पसंद आया और अभी तक लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो किस बात का इंतजार कर रहे हो, सब्सक्राइब करो चैनल को। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.